हेलो दोस्तों, जो Magadh University Part 1 18-21 के छात्र हैं, उनके लिए जो ये ऑनर्स पेपर होने वाला है, इसका एग्ज़ाम शेड्यूल है, इसको मैं आपको समझाता हूँ, ध्यान से इसको समझेंगे। यहाँ पे जो लिखा है examination programme of B A B S C B com in part one honours का, इसमें बता रहा है आपको शेड्यूल, ध्यान से समझिएगा। ये जो आप देख रहे हैं ग्रुप ए, ठीक है, ग्रुप ए जो आप देख रहे हैं इसे, इसमें फिजिक्स है, हिस्ट्री है, इकोनॉमिक्स है, और क्या क्या है, इलेक्ट्रिशिया इलेक्ट्रॉनिक्स है, स्टैटिक्स है, ठीक है, और एल एस डब्ल्यू है, रूरल इकोनॉमिक्स है, बुद्धिस्ट स्टडीज़ है, P U B A D M है, म्यूजिक है। इसका मतलब है कि ये जो ग्रुप ए वाले, ग्रुप ए बता रहा है कि जो भी फिजिक्स ऑनर्स लिए हैं, यानी जिनका मेन सब्जेक्ट फिजिक्स है और हिस्ट्री है मेन सब्जेक्ट, और नहीं एक, एक ही आपका सब्जेक्ट होगा फिजिक्स आपका मेन, जिसमें दो पेपर होंगे सौ सौ नंबर के, ठीक है। और इकोनॉमिक्स जिनका ऑनर्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स जिनका ऑनर्स है, समझ में आ रहा होगा आपको बात, वो ग्रुप ए को देखेंगे, केवल ग्रुप ए पे फोकस करेंगे ना बी सी डी पे फोकस थोड़ा सा भी नहीं करेंगे, केवल ए को देखेंगे, ठीक। अब ग्रुप ए वालों को मैं क्लियर समझा देता हूँ ताकि वो अपना ग्रुप ए का ही फोकस करें। जिनका पेपर ऑनर्स है फिजिक्स, तो केमिस्ट्री भी आपको इसी में रखना है, ग्रुप ए में ही रखना है, ठीक है। देखिए केमिस्ट्री भी आपका इसी में आएगा, यहाँ पर देखिए तो ऑनर्स पेपर आपका कब कब होगा उसी को ध्यान देना। अब ये रहा ग्रुप, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ग्रुप हेडिंग डाला है, यहाँ पे ग्रुप हेडिंग डाला है। आपके दो पेपर होंगे, एक दोनों पेपर यहाँ पे दे दिया है, समझाते हैं आपको। देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ग्रुप ए, यहाँ पे ए लिखा है और यहाँ पे लिखा है डेट बारह एक दो हज़ार इक्कीस, बारह तारीख को ग्रुप ए का परीक्षा होगा। किसका? फिजिक्स का। जिसका फिजिक्स है उसका फिजिक्स का होगा, जिसका हिस्ट्री है उसका हिस्ट्री का होगा, जिसका इकोनॉमिक्स है उसका इकोनॉमिक्स का होगा। सुबह दस बजे से बारह बजे तक होगा। पेपर वन पहला पेपर होगा, ठीक है, ध्यान इस पे देंगे। और जो केमिस्ट्री वाले हैं उनका केमिस्ट्री भी होगा ए, ठीक है। तीन केमिस्ट्री में तीन पार्ट होते हैं, तीन पेपर होते हैं, इसलिए उनका तीन पेपर दिखा रहा है, chemistry A, chemistry B, chemistry C. अब समझिए, तो जो ग्रुप ए जिनका फिजिक्स ऑनर्स है, हिस्ट्री ऑनर्स है, इकोनॉमिक्स है, वो ग्रुप ए में आ रहे हैं, ठीक है। और जब ग्रुप ए में आ रहे हैं तो उनका परीक्षा कब होगा? एक होगा बारह को, एक यहाँ पे फिर ये लिखा है मतलब होगा पंद्रह को। समझ आ रहा है बात? पहला पेपर आपको आपका होगा बारह को, दूसरा पेपर होगा पंद्रह को। इधर आपको नहीं देखना, इधर से, सेकेंड सिटिंग कुछ नहीं देखना आपको, क्योंकि आपका सेकेंड सिटिंग में है ही नहीं। तो किनका है ये केमिस्ट्री पेपर आप जो देख रहे हैं, केमिस्ट्री पेपर ए जिनका पहला पेपर है ऑनर्स, जिनका केमिस्ट्री ऑनर्स है, उनका पहला पेपर होगा बारह तारीख को, दूसरा बी पेपर होगा तेरह तारीख को, और जो सी पेपर होगा वो सोलह तारीख को होगा। पंद्रह तारीख को नहीं रहेगा, पंद्रह तारीख को छुट्टी रहेगा। अब देखिए ग्रुप ए जिनका फिजिक्स ऑनर्स था, हिस्ट्री ऑनर्स था, उनको समझ में आ गया। अब ग्रुप बी वाले केवल अपना बी वाले पे ध्यान देंगे, समझते चलिए। जिनका पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स है या मैथ ऑनर्स है या सोशोलॉजी ऑनर्स है, वो ग्रुप बी को फोकस करेंगे, बाकी किसी को फोकस नहीं करेंगे, ना ए को, ना सी को, ना डी को। चलिए अब मैं उनको समझा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं कहाँ कहाँ बी लिखा है। ग्रुप बी यहाँ पर लिखा है, एक यहाँ पे लिखा है। तो अगर इसके सोझाई पे आप आए तो आपका डेट दूसरा पेपर पंद्रह तारीख का है और पहला पेपर बारह तारीख को है। आ रहा समझ में? मतलब जो पहला आपका पेपर होगा किसका, अगर पॉलिटिकल साइंस लिए हैं तो पॉलिटिकल साइंस होगा। ध्यान रहे पाली आपका दूसरा है, दूसरे पाली में बारह बजे के बाद होगा आपका, ठीक है। तो जो पॉलिटिकल साइंस लिए हैं, मैथ लिए हैं, सोशोलॉजी लिए हैं, उनका बारह तारीख को होगा पेपर सेकंड पाली में, पहला पेपर होगा। और दूसरा पेपर आपका पंद्रह तारीख को ही होगा, लेकिन सेकंड पाली में होगा। समझ में आ रहा है बात? अब देखिए, और जो इसमें केमिस्ट्री का पेपर है, केमिस्ट्री का आप देख पा रहे हैं, वो केमिस्ट्री का कोई ग्रुप तो नहीं दिया है, लेकिन उसका भी पेपर होगा, सेकंड पाली में ही होगा। ध्यान रहे, केमिस्ट्री ए बी सी तीनों पेपर सेकंड पाली में होंगे। पहला पेपर बारह तारीख को होगा, दूसरा पेपर तेरह को होगा और तीसरा पेपर सोलह को होगा, ठीक है, ये ध्यान रहे आपको। अब आगे जो ग्रुप सी वाले हैं मैं उनको समझा देता हूँ, जिनका जो ऑनर्स सब्जेक्ट है वो बॉटनी है या जूलॉजी है या कॉमर्स लिए हैं या साइकोलॉजी लिए हैं या ऑनर्स साइंस लिए, होम साइंस लिए सॉरी, या ए आई ए एस फिलोसफी जो भी है उनका मेन सब्जेक्ट दो सौ नंबर का पेपर, वो केवल सी पे फोकस करें और बाकी छोड़ दे ना, ए बी और डी कहीं नहीं फोकस करें। सी कहाँ कहाँ लिखा है, यहाँ पे एक और एक यहाँ पे है। तो सी मतलब तेरह तारीख का एक उनका पेपर होगा, दूसरा पेपर सोलह तारीख को होगा। किस सीटिंग में होगा? फर्स्ट सीटिंग में, क्योंकि इसी में दिया ना। तो पहला पेपर तेरह तारीख को होगा और दूसरा पेपर सोलह तारीख को होगा। क्लियर, समझ में आ रहा है? अब देखिए जो ग्रुप डी है उसको समझा देता हूँ, यानी जिनका मेन ऑनर्स सब्जेक्ट जियोग्राफी है या हिंदी लिए हैं मेन जो दो सौ नंबर का, या इंग्लिश लिए हैं या उर्दू, माघी, अरबिक, मैथिली, पाली जो भी लिए हैं, भोजपुरी, संस्कृत, उनका ग्रुप डी पे केवल फोकस करें जिनका ऑनर्स सब्जेक्ट ये है, इनमें से कोई भी है। ग्रुप डी कहाँ कहाँ है? यहाँ पे ग्रुप डी है, एक यहाँ पे है। तो किस तारीख को? तेरह तारीख को होगा और सोलह तारीख को होगा। पहला पेपर तेरह तारीख को, दूसरा पेपर सोलह तारीख को। तो किस सीटिंग में होगा? सेट सेकंड, दूसरा पाली में होगा।
तो पहला पेपर हो जाएगा आपका तेरह तारीख और दूसरा पेपर होगा आपका सोलह तारीख। केमिस्ट्री वाले अपना सेकेंड सीटिंग ही ध्यान दें, क्योंकि उनका सेकेंड सीटिंग में ही लिखा है सारा पेपर। एक होगा बारह तारीख को, सॉरी बारह को, हाँ बारह को होगा, तीसरा तेरह को होगा, पंद्रह को नहीं होगा, सोलह को होगा तीसरा पेपर। तो शायद ऑनर्स वाले सभी समझ चुके होंगे। अब समझिए आगे हम लोग क्या समझेंगे। आगे जो मैं समझाने जा रहा हूँ वो अब आपका सब्सिडरी सब्जेक्ट का होगा, सब्सिडरी और कंपोजिशन का होगा। ये जो दूसरा आपको दिया है ये बी नंबर सेक्शन, इसमें जो आपका सब्सिडरी सब्जेक्ट है, सहायक सब्जेक्ट जो अनिवार्य सब्जेक्ट होता है, जो मेन ऑनर्स नहीं होता, केवल सौ नंबर का एक होता है, जिसका एक एक देना होता है। अब इसमें समझिए यहाँ पे क्या समझना है कि जिनका इकोनॉमिक्स है, जैसे मान लीजिए आर्ट वाले हैं, साइंस वाले हैं, कॉमर्स वाले हैं, आर्ट साइंस कॉमर्स दो दो दिया है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कि फर्स्ट सीटिंग में आप आर्ट साइंस कॉमर्स, जिनका आर्ट्स में ये सब्सिडरी, सॉरी हाँ तो यहाँ पे समझेंगे हम कि जिनका आर्ट्स में, आर्ट्स वाले अभी आर्ट्स पे ध्यान दें, जिनका इकोनॉमिक्स है सब्सिडरी में, उनका पेपर अठारह तारीख को होगा। कब होगा सर? प्रथम पाली में होगा। जिनका ए आई या ए एस है उनका उन्नीस तारीख को होगा प्रथम पाली में। एल एस डब्ल्यू लिए हैं तो इक्कीस तारीख को होगा। नहीं, होम साइंस है उनका तो बाईस तारीख को होगा। साइकोलॉजी लिए हैं तो तेईस तारीख को होगा। हिंदी लैंग्वेज लिए हैं कोई सब्जेक्ट, लैंग्वेज सब्जेक्ट, तो उनका पच्चीस तारीख को होगा। जियोग्राफी लिए हैं तो ये सत्ताईस तारीख को होगा। अगर आर ई कुछ भी हो वो लिए हैं तो अट्ठाईस तारीख को होगा। आर्ट्स वाले, ठीक। अब साइंस वाले समझेंगे। जो साइंस में साइंस है और फिजिक्स उनका सब्सिडरी लिए हैं उनका होगा उन्नीस तारीख को, ठीक है। और जो जियोलॉजी लिए हैं उनका होगा पच्चीस तारीख को। जो केमिस्ट्री लिए हैं उनका होगा अट्ठाईस तारीख को। सब्सिडरी एक पेपर होता है इसका, ठीक है। और जो कॉमर्स वाले, अभी प्रथम पालिका मैं बता रहा हूँ, प्रथम पालिका केवल कॉमर्स वाले, इनका होता ही नहीं है सब्सिडरी। अच्छा चलिए, तब होता ही की बात नहीं है, इन्होंने लिया ही नहीं होगा। अब तब आगे देखते हैं सेकंड पाली वालों का, जिन्होंने आर्ट्स में बुद्धिस्ट स्टडी लिया है उनका सेकंड पाली में होगा। कब होगा? अठारह तारीख को। सब्सिडरी जो लिए हैं, पॉलिटिकल साइंस अगर लिए हैं तो उनका उन्नीस तारीख को होगा। अगर म्यूजिक या स्टैटिक्स लिए हैं तो उनका इक्कीस तारीख को होगा। अगर फिलोसफी सब्सिडरी में आप लिए हैं तो बाईस तारीख को होगा। अगर मैथ लिए हैं सब्सिडरी में, यानी ऑनर्स आपका फिजिक्स हो या केमिस्ट्री हो और इसको आप सब्सिडरी में केवल लिए हैं तो तीस तारीख को होगा। अगर साइकिल सोशोलॉजी लिए हैं तो पच्चीस तारीख को। सेकंड पाली में ध्यान दें, सारा ये पेपर सेकंड पाली में होंगे। अगर हिस्ट्री लिए हैं तो सत्ताईस को। कंपोजिशन, कोई कंपोजिशन सब्जेक्ट है आपका, हिंदी चाहे हिंदी ही होता है तो अट्ठाईस को होगा आपका। अब साइंस वाले ध्यान देंगे। साइंस वाले जिन्होंने बोटेनी लिया है सब्सिडरी में, उनको क्या, उनका होगा अठारह तारीख को। जिन्होंने स्टैटिक्स लिया है उनका होगा इक्कीस तारीख को। सब्सिडरी ऑनर्स हो गया, मैंने बता दिया, सब्सिडरी पे ध्यान देना। जिन्होंने कंपोजिशन हिंदी लिया है उनका होगा बाईस को। मैथ लिया है तेईस को होगा। अगर इलेक्ट्रॉनिक्स लिया है तो सत्ताईस को होगा। बाकी जो कट का सीन है उस दिन उसका है नहीं, ध्यान दें। अब कॉमर्स वाले देखेंगे, जिन्होंने सब्सिडी लिया है कॉमर्स उनको देखना है। जिन्होंने बी ओ जो भी हो उन्होंने लिया उनका अठारह तारीख को होगा। जिन्होंने प्री इकोनॉमिक्स लिया होगा उसका इक्कीस तारीख को होगा। जिन्होंने कंपोजिशन हिंदी लिया होगा तो उनका बाईस को होगा। जिन्होंने फाइन अकाउंट ना, फाइन अकाउंट लिया होगा उसका पच्चीस तारीख को होगा और बाकी नहीं है। तो समझ में आ रहा है बात, ये उनका है जिन्होंने जिनका ऑनर्स और सब्सिडरी का पेपर है, कंपोजिशन का पेपर है, बस। अब ये लास्ट किसका दिया है, तो उनका ये लास्ट में दिया है जिनका ऑनर्स नहीं मिल पाया, ऑनर्स से जनरल हो गया, जिनको ऑनर्स नहीं मिल पाया जनरल हो गया, उनका एग्ज़ाम डेट दिया है। उनके लिए समझेंगे, उनका तो कोई है ही नहीं ऑनर्स, दो सौ का पेपर ही नहीं है उनका, सब सौ सौ नंबर का है। चार पेपर या पाँच पेपर हो जो भी हो, सब सौ सौ नंबर का एक ही पेपर है, जनरल है। उनको कैसे कैसे देना है देखिए। इकोनॉमिक्स अगर आर्ट वाले हैं तो वो देखें, आर्ट वाले अगर वो इकोनॉमिक्स लिए हैं तो उनको अठारह तारीख को ही प्रथम पाली में जाके देना है, ठीक है। आ, जो इनका ए आई या ए एस है उनको उन्नीस तारीख को, इनका एल एस डब्ल्यू है वो इक्कीस को, इनका होम साइंस है वो बाईस को जाएँ, उनका तो ऑनर्स है नहीं, उनको सब जनरल ही देना है सौ सौ नंबर का। तो अब साइकोलॉजी है तो तेईस तारीख को जाएँ, प्रथम पाली में जाना है, यानी दस बजे पहुंच जाना है। अगर जियोग्राफी या लैंग्वेज, अच्छा लैंग्वेज लिए हैं यहाँ पे, अगर लैंग्वेज लिए हैं तो पच्चीस तारीख को जाएँ, जियोग्राफी लिए हैं तो सत्ताईस को जाएँ, सत्ताईस को जाना है आपको फर्स्ट पाली में। आर इको लिए हैं तो अट्ठाईस को जाइए। ये हो गया आर्ट्स वालों के लिए। अब मैं समझा रहा हूँ साइंस वालों को, साइंस वाले समझेंगे। अगर उनका फिजिक्स जनरल हो गया है, सारा सब्जेक्ट जनरल हो गया साइंस वालों का, तो वो अपना फिजिक्स ध्यान दें, उनका उन्नीस तारीख को होगा। अगर जूलॉजी लिए हैं तो पच्चीस तारीख को होगा, केमिस्ट्री लिए हैं तो अट्ठाईस तारीख को होगा। कॉमर्स वालों का है ही नहीं, अगर जो नहीं लिया है तो फर्स्ट पाली में, जिन्होंने जिन्होंने कॉमर्स नहीं लिया है, कॉमर्स में सब्सिडरी सॉरी उनका है ही नहीं, भले मतलब कि कॉमर्स वालों का कोई है ही नहीं, मतलब उन्होंने लिया ही नहीं है, उनका जनरल हुआ ही नहीं, ठीक है। यहाँ पर हुआ है सेकंड पाली वालों में जिन्होंने लिया होगा उनका हुआ है, देख सकते हैं क्या कि जिन्होंने आर्ट्स में, पहले आर्ट्स में समझा देता हूँ, जिन्होंने बुद्धिस्ट लिया है उनका अठारह तारीख को होगा, पॉलिटिकल साइंस लिया है तो उन्नीस तारीख को होगा, म्यूजिक स्टैटिक्स लिया है तो इक्कीस तारीख को होगा, कंपोजिशन हिंदी मिला होगा तो बाईस तारीख को, मैथ हो मैथ होगा तो तेईस तारीख को होगा, और सोशोलॉजी लिए हैं तो पच्चीस को होगा, हिस्ट्री हो लिए हैं तो सत्ताईस को होगा, फिलोसफी लिए हैं तो अट्ठाईस को होगा। अब साइंस वाले जिनका जनरल हो गया वो देखें, जिनका सेकंड पाली में है, सेकंड पाली में ध्यान दिए, सारा पेपर सेकंड पाली में होगा। जिन्होंने ये लिया है, जिनका जनरल हो गया है आर्ट में, ये उनका सारा सेकंड पाली में होगा। जिन्होंने ये लिया उनका फर्स्ट पाली में होगा, ये ध्यान रहे। पाली मतलब फर्स्ट पाली मतलब दस बजे जाना है और सेकंड पाली वालों को दो बजे जाना है। <clears throat> यहाँ पे साइंस समझेंगे, जिन्होंने साइंस में जिनका जनरल हो गया बोटनी लिए हैं, ठीक है, चाहे जो भी लिए हैं बोटनी, तो जिनके जिन्होंने बोटनी लिया है, उन्होंने बोटनी सब्जेक्ट पे ध्यान दें, वनस्पति विज्ञान वाला पर, उनका अठारह तारीख को होगा। स्टैटिक्स लिया है तो उनका इक्कीस तारीख को होगा। कंपोजिशन लिया है तो उनका बाईस को होगा। मैथ लिए हैं तो तेईस को होगा। इलेक्ट्रॉनिक्स लिए हैं तो सत्ताईस को होगा। और लास्ट जिन्होंने कॉमर्स में जिनका जनरल हो गया है उनके लिए, उनका कॉमर्स जो जो बी यू है वो अठारह को होगा। तो प्री इको है, पी आर इको, उनका इक्कीस को होगा। जो कंपोजिशन लिए होंगे उनका बाईस को होगा। जो फाइन अकाउंट ऐसी लिए होंगे उनका क्या है पच्चीस को होगा। और इस प्रकार ये सारा शेड्यूल मैंने समझा दिया आपको, ठीक है, और बाकी ख़त्म। अब कोई भी समस्या नहीं होगी शायद, और फिर भी होगी तो कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको बता दूंगा क्लियर। धन्यवाद।